Good morning friends, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. आज मैं बात करूंगा कि जैसे जैसे आपकी बॉडी एज होती है या आपकी जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो ये बात सही है कि आपको कुछ चीजों की एक्स्ट्रा जरूरत पड़ती है। ये जो चीजों की एक्स्ट्रा जरूरत पड़ती है, मैं समझता हूं कि इसे आपको समझने की जरूरत है। नाउ सबसे पहले देखिए कैल्शियम। जहां तक कैल्शियम का सवाल है, ये हमारी बॉडी के लिए थ्रू आउट द एज जरूरी है, बट जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है कैल्शियम शायद ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक्चुअली जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है हम कैल्शियम ज्यादा लूज करते हैं, एम एब्जॉर्ब कम करते हैं, और रिजल्ट इसका यह होता है कि हमें ऑस्टियोपोरोसिस डेवलप हो जाती है। पर्टिकुलरली जो पोस्ट मेनोपॉजल फीमेल्स हैं उनको ऑस्टियोपोरोसिस होने का जो खतरा है और भी ज्यादा हो जाता है। अगर कैल्शियम आपकी बॉडी में एडिक्वेट है तो ये आपके मसल फंक्शन को हेल्प करता है, नर्व फंक्शन को हेल्प करता है, आपकी सेल्स के फंक्शन को हेल्प करता है, एंड जो ब्लड वेसल्स है उनकी जो इंटीग्रिटी है उसको मेंटेन करने की ताकत रखता है। साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि जो पोस्ट मेनोपॉजल फीमेल्स हैं और जो मेन हैं या पुरुष हैं जिनकी उम्र 70 साल से ऊपर है, उन्हें ऑन एन एवरेज एडल्ट से 20% ज्यादा कैल्शियम की जरूरत पड़ती है। तो एडल्ट में जितना आपको कैल्शियम चाहिए या एक 30 साल के आदमी को जितना कैल्शियम की जरूरत है, 70 साल की उम्र में उससे 20% ज्यादा कैल्शियम की जरूरत है। इस सच्चाई को आपको समझने की जरूरत है। ये डेयरी प्रोडक्ट से मिलेगा, चीज से मिलेगा, योगर्ट से मिलेगा, बहुत सारी चीजों से मिलेगा, लेकिन आपको समझने की जरूरत है कि कैल्शियम आपको ज्यादा चाहिए। नाउ जैसे आपकी एज बढ़ती है आपके vitamin B12 का जो I mean requirement है वो भी बढ़ जाता है। प्रॉब्लम यह है कि जो B12 है वो हमें ब्लड के फंक्शन के लिए चाहिए, नर्व के फंक्शन के लिए चाहिए। जो एनिमल सोर्स हैं उनको इसका सबसे अच्छा सोर्स माना जाता है। जो मीट है, फिश है, एग्स हैं, डेयरी है, इन सबसे विटामिन B12 हमें ठीक मात्रा में मिलता है। अगर इनसे नहीं मिल रहा है तो ये ओरल टेबलेट के फॉर्म में मिलता है, ये इंजेक्शंस के फॉर्म में मिलता है। इन बहुत सारे जो सीरियल्स मार्केट में अवेलेबल होते हैं उनमें विटामिन B12 फोर्टिफाइड होता है। नाउ प्रॉब्लम यह है कि जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है, साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि 40 साल की उम्र के ऊपर जो हमारी खाने की थैली की जो लाइनिंग है उसमें हल्की सी एट्रोफी हो जाती है। अगर खाने की ल-, जो थैली है उसकी लाइनिंग में एट्रोफी होगी या एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस डेवलप हो जाएगी तो जो विटामिन B12 का जो एब्जॉर्प्शन है वो हमारी बॉडी में कम होने लगता है। इसका मतलब यह है कि जैसे जैसे एज बढ़ती है आपका जो विटामिन B12 का रिक्वायरमेंट है उसको बढ़ाने की जरूरत है। इसके अलावा बहुत सारी आप जो मेडिसिन यूज करते हैं, चाहे वो एंटासिड यूज करें, चाहे आप और कोई दूसरी दवाइयां खाएं, या for that matter weight loss surgery कराएं, ये सब कुछ ऐसे रिस्क फैक्टर हैं जो विटामिन B12 की डेफिशिएंसी के लिए आपको रिस्क में डालते हैं। Now look at the vitamin D.
जो विटामिन डी है आपको चाहिए ताकि कैल्शियम को एब्जॉर्ब किया जा सके। विटामिन डी इंपॉर्टेंट है मसल के फंक्शन के लिए, नर्व के फंक्शन के लिए और आपके इम्यून सिस्टम को ठीक रखने के लिए। Most of the vitamin D हमें सनलाइट से मिलता है, लेकिन जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती चली जाती है, हमारे जो एक कन्वर्शन की जो प्रोसेस है बॉडी की कि सनलाइट से विटामिन डी को बनाए, वो कम होने लगती है जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती है। इसका मतलब यह है कि बढ़ती एज के साथ विटामिन डी के सप्लीमेंटेशन की जरूरत पड़ती है। अगर हम डाइट को ध्यान से देखें तो ऑलरेडी जितने फैटी फिश होती हैं, जैसे सलमन है, मैकरेल है, सार्डाइंस हैं, these are the prime good sources of vitamin D. But आपको ध्यान रखने की जरूरत है कि विटामिन डी बढ़ती हुई उम्र में आपको ज्यादा चाहिए। Now look at vitamin C, this is one of the things जो सबसे ज्यादा फॉरगॉटन है। ये किसी भी इंफेक्शन से लड़ने के लिए, इन आपको एनर्जी को ऑप्टिमाइज करने के लिए vitamin B six is very important. In fact जो प्रेग्नेंट फीमेल्स हैं ऐसा माना जाता है उनको विटामिन बी सिक्स चाहिए, और जो इन्फेंट्स हैं, छोटे बेबीज हैं, उनको अगर विटामिन बी सिक्स ठीक मात्रा में नहीं मिलता है तो उनका जो ब्रेन का डेवलपमेंट है वो गड़बड़ा जाता है। ऐसे ही साइंटिफिक स्टडीज ने माना कि जैसे हमारी एज बढ़ती है, अगर विटामिन बी सिक्स की मात्रा हमारी बॉडी में कम है तो हमारी जो मेमोरी है वो अफेक्ट होने लगती है। तो अगर मेमोरी आपको ठीक रखना है, उसको ऑप्टिमाइज रखना है, तो विटामिन बी सिक्स आपको ठीक मात्रा में चाहिए। विटामिन बी सिक्स कहां से मिलेगा? विटामिन बी सिक्स मिलेगा चने की दाल से या चिकपीस से। जो फैटी फिश है, लिवर है, फोर्टिफाइड ब्रेकफास्ट सीरियल्स हैं, ये सब विटामिन बी सिक्स के अच्छे सोर्सेज हैं। Now the next is the magnesium. Now look at the magnesium, ये आपको चाहिए आपके बोन्स को स्ट्रांग रखने के लिए एंड आपके नर्व्स के फंक्शन के लिए। जहां तक डायबिटीज का सवाल है, जो ब्लड शुगर का मैनेजमेंट है उसमें magnesium is one of the important issues. सबसे ज्यादा मैग्नीशियम हमको मिलता है नट्स से। इसका मतलब है कि ये जो हम, हम आलमंड लेते हैं, कैश्यूज लेते हैं, हम इन सबसे हमको अच्छी मात्रा में मैग्नीशियम मिलता है। जो सीड्स हैं, लीफी ग्रीन्स हैं, इनसे आपको मैग्नीशियम ठीक मात्रा में मिलता है। जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती चली जाती है, अगर आप और दूसरी दवाइयां लेते हैं, जैसे ब्लड प्रेशर की दवाई लेते हैं, आप हार्ट की दवाइयां खाते हैं, ये जो सब दवाइयां हैं वास्तव में मैग्नीशियम के एब्जॉर्प्शन को अफेक्ट करती हैं, इसलिए मैग्नीशियम की जो डेफिशिएंसी है इज क्वाइट कॉमन। तो इसलिए आपको मैग्नीशियम जो रिच प्रोडक्ट्स हैं उनको ज्यादा लेने की जरूरत है। Now look at the probiotics. मैं समझता हूं इसे आप जानते हैं, ये फ्रेंडली बैक्टीरियाज हैं। आपकी जो इंटेस्टीन है उसमें कुछ इंफेक्शंस डेवलप ना हो, आपको बार-बार डायरिया ना हो, आपको इरिटेबल बावल सिंड्रोम से बचा के रखा जा सके, आपको फूड एलर्जीज कम हो, उसके लिए शायद प्रोबायोटिक्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। ये प्रोबायोटिक्स हमें कहां से मिलेंगे? आपको फूड से मिलेंगे। जो फर्मेंट, फर्मेंटेड फूड होते हैं उन सब में प्रोबायोटिक्स होते हैं। योगर्ट है, केफिर है, सॉरक्रेट है, इन सब में जो आई मीन अमाउंट है प्रोबायोटिक्स की वो काफी ज्यादा होती है। एंड उसके अलावा अगर आपको चाहिए तो सप्लीमेंट के रूप में प्रोबायोटिक्स प्लेंटी में अवेलेबल होते हैं मार्केट में। Now look at the omega 3.
ओमेगा थ्री को जहां तक सवाल है, ये फैटी एसिड है, ये इसेंशियल फैटी एसिड है। इसे इसेंशियल फैटी एसिड कहा ही इसलिए जाता है क्योंकि आपकी बॉडी इसे मैन्युफैक्चर नहीं कर सकती। ये आपकी बॉडी के लिए इंपॉर्टेंट है, ये आपके ब्रेन के फंक्शन के लिए इंपॉर्टेंट है, ये आपके आईज के फंक्शन के लिए इंपॉर्टेंट है, ये आपकी स्पर्म के सेल्स के फंक्शन के लिए इंपॉर्टेंट है। एंड साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि एज रिलेटेड जो आपकी बॉडी में प्रॉब्लम्स होती हैं, चाहे वो डिमेंशिया हो, चाहे वो आर्थराइटिस हो, चाहे मैक्युलर डिजनरेशन हो, इन सबसे प्रोटेक्ट करने में ओमेगा थ्री बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो ओमेगा थ्री चाहिए, ये कहां से मिलेगा? ये आपको फैटी फिश से मिलेगा, ये आपको अखरोट या वॉलनट से मिलेगा, आपको ये फ्लैक्सीड या अलसी से मिलेगा। जो कैनोला ऑयल है उसमें भी ओमेगा थ्री अच्छी मात्रा में होता है। एंड जहां तक सप्लीमेंट्स का सवाल है, वो बहुत सारे अवेलेबल होते हैं मार्केट में। Now the next one is the zinc. Zinc हमारी बॉडी में बहुत सारा काम करता है। हमें जो स्मेल एक परफेक्ट आती है, हमारा जो टेस्ट एक मेंटेन परफेक्ट होता है, ये वास्तव में जिंक करता है। ये बहुत सारे इंफेक्शन, इन्फ्लेमेशन को फाइट करने में zinc is one of the important issue. जहां तक एजिंग का सवाल है, साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है जिंक का रिक्वायरमेंट बढ़ता है। इन जिंक बहुत सारे काम करता है। अगर जिंक की डेफिशिएंसी है तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स खड़ी होती हैं। Zinc non vegetarian sources, particularly oysters, beef, crabs, इनमें तो ठीक मात्रा में होता ही है, लेकिन बहुत सारे फोर्टिफाइड सीरियल्स होते हैं जिनमें जो जिंक है वो ठीक मात्रा में होता है। The next one is the selenium. जहां तक सेलेनियम का सवाल है, ये हमारी जो कोशिकाएं हैं या सेल्स हैं उनको डैमेज होने से बता, बचाता है, उनको बचाएगा तो इंफेक्शन से लड़ेगा। जहां तक थायराइड के फंक्शन का सवाल है, सेलेनियम बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर हम मसल को स्ट्रांग रखना चाहते हैं, डिमेंशिया से या याददाश्त से की गड़बड़ी से बचना चाहते हैं, या कुछ कैंसर्स भी ऐसे हैं जिनसे अपने आप को आप प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, तो आपको सेलेनियम ठीक मात्रा में चाहिए। जो सेलेनियम है उसका सबसे अच्छा जो सोर्स है उसको ब्राजील नट्स माना जाता है। फॉर दैट मैटर जितने भी नट्स होते हैं उनमें जो, अ, सेलेनियम है वो ठीक मात्रा में होता है। तो आपको इन चीजों को यूटिलाइज करना चाहिए सो दैट सेलेनियम आपकी बॉडी में ठीक मात्रा में पहुंचे। Now look at the potassium. Potassium is everything inside your I mean, uh, food. And जहां तक पोटेशियम का सवाल है, आपकी बॉडी के अंदर यह सब काम करता है, बहुत सारे काम करता है। आपकी प्रॉपर हार्ट की फंक्शनिंग के लिए, आपकी प्रॉपर किडनी की फंक्शनिंग के लिए, आपकी मसल की प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए, आपकी नर्व की प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए आपको पोटेशियम चाहिए। पोटेशियम ही है जो आपको हाई ब्लड प्रेशर से प्रोटेक्ट करके चलता है। ये आपको स्ट्रोक या जो लकवे जैसी चीज है उसे प्रोटेक्ट करके चलता है। ये जो ऑस्टियोपोरोसिस है उसे प्रोटेक्ट करके चलता है। जहां तक खाने का सवाल है, केले में पोटेशियम बहुत अच्छी मात्रा में होता है, Apricot, spinach, milk, yogurt, इनमें अच्छी मात्रा में पोटेशियम होता है। जितने भी सिट्रस फ्रूट्स हैं, जैसे ये ऑरेंजेस हैं, मौसमी हैं, इनमें जो पोटेशियम है वो काफी ठीक मात्रा में होता है, तो इन्हें इस्तेमाल करें तो पोटेशियम आपको एडिक्वेट मिलेगा। The next one is the folate. Folate वास्तव में जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स है उसका हिस्सा है। This is B nine. जो फोलेट है वो हमको leafy greens, nuts and beans, ये तीनों चीजों से मिलता है। जहां तक प्रेग्नेंट फीमेल्स का सवाल है, जो बर्थ डिफेक्ट्स होते हैं फीटस में या बच्चों में, उनसे अगर प्रिवेंट करना है तो बी नाइन या फोलेट अच्छी मात्रा में चाहिए। जो फोलेट है वास्तव में हमारी जो सेल्स है उनको ग्रो करने में मदद करता है। ये बहुत सारे कैंसर से फाइट करने में आपको मदद करता है। तो आपको फोलेट ठीक मात्रा में चाहिए, तो इसको इस्तेमाल करने की जरूरत है। Now the next one is the fibre. जहां तक फाइबर का सवाल है वो आप समझते हैं, फाइबर आपको चाहिए। फाइबर अगर आप ठीक मात्रा में लेते हैं तो ये आपको कॉन्स्टिपेशन से बचा के चलेगा, आपकी ब्लड शुगर को बेटर मेंटेन करेगा, आपको कोलेस्ट्रॉल का जो लेवल है उसको प्रोटेक्ट करके चलेगा या नीचे करके चलेगा। नाउ द क्वेश्चन ये है कि इतनी सारी चीजें आपको चाहिए जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती है, तो नाउ इतनी सब चीजें कहां से मिलेंगी आपको? देखिए, चाहे आपको विटामिन चाहिए, चाहे आपको मिनरल्स चाहिए, चाहे आपको फाइबर चाहिए, चाहे आपको प्रोबायोटिक चाहिए, इनको पाने के लिए जो बेस्ट सोर्स है वो वास्तव में फूड है। Food is the best source जो आपको इन सब चीजों के लिए हेल्प करता है। ये बात सही है कि जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है हमारे लिए ये डिफिकल्ट हो जाता है कि सब चीजों को एडिक्वेट मात्रा में हम पाएं। चूंकि एडिक्वेट मात्रा में हमारी बॉडी को नहीं मिलते हैं तो हमें सप्लीमेंट की जरूरत है। अगर सप्लीमेंट की जरूरत है तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने की जरूरत है। नाउ क्वेश्चन ये है कि क्या आपको मल्टीविटामिन एजिंग उसमें रेगुलरली लेना चाहिए? There is no proof. अगर जो है ना सीनियर हैं आप, लेकिन अदरवाइज आपकी बॉडी हेल्दी है तो आपको किसी विटामिन सप्लीमेंट की जरूरत नहीं है। अगर आपकी डाइट प्रॉपर है तो विटामिन सप्लीमेंट की जरूरत नहीं है। अगर आपकी डाइट प्रॉपर नहीं है तो आपको विटामिन के सप्लीमेंट चाहिए। एंड अगर आपकी बॉडी डेफिशिएंसी का कुछ साइन शो कर रही है तो आपको सप्लीमेंट चाहिए। तो जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है बहुत सारी जो चीजें हैं उनका एक्चुअली रिक्वायरमेंट बढ़ जाता है। ये गलत कॉन्सेप्ट है कि जैसे जैसे एज हमारी बढ़ती है कि हमें तो ये और कम लेना चाहिए, कम लेना चाहिए, कम लेना चाहिए। ऑन द कॉन्ट्रेरी बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि बढ़ती हुई एज के साथ उनका रिक्वायरमेंट बढ़ता है, चाहे वो कैल्शियम हो, चाहे वो विटामिन डी हो, चाहे वो विटामिन सिक्स हो, चाहे विटामिन नाइन हो, बी नाइन हो, चाहे जिंक हो। बहुत सारी चीजें हैं, इनका एज के साथ में यही रिलेशन है कि इनका रिक्वायरमेंट बढ़ता है। तो इसलिए इस फैक्ट को आपको समझने की जरूरत है। अगर इस एंगल को समझने में ये वीडियो आपको हेल्प करता है तो इसको जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.